हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फिश एग पकोड़ा रेसिपी। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन प्याज ले लिया है और उसे हाफ हाफ कट करके इस तरह से मशीन पे रख के कट करना है हमें। और बहुत ही आसानी से ये कट हो जाता है। आप एक साथ में बड़ा प्याज रखेंगे तो वो नहीं कटने वाला जल्दी से। इस तरह से उसका हाफ करके इस तरह से आपको रखना है और कट करना है। मैंने यहाँ पे तीन हरी मिर्च लिया है और उसे भी मैं कट कर ले रही हूँ। और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से जो प्याज है और हरी मिर्च है वो कट के तैयार हो चुका है। मैं इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ। ये देखिए मैंने निकाल लिया है और मैं इसमें अब डालूंगी फ़िश एग और इसमें साथ में मसाले डाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच और साथ ही हम डालेंगे नमक स्वादानुसार। और यहाँ पे मैंने डाला है एक कटोरी हरा धनिया बारीक कटा हुआ और एक कटोरी बेसन। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो मसाले हमने डाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और हम थोड़ा थोड़ा पानी भी इसमें ऐड करते रहेंगे। जिस तरह जिस तरह हम पकोड़े का पेस्ट तैयार करते हैं उसी तरह हम इसे तैयार करके लेना है। ज़्यादा पतला घोल हमें नहीं तैयार करना है। आप देख सकते हैं वीडियो में मैं किस तरह थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे तैयार कर रही हूँ। तो बिल्कुल इसी तरह से आपको तैयार करके लेना है। आप देखिए इस तरह से। और यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और मैंने सरसों का तेल लिया है। ये देखिए तेल जो है अच्छे से गर्म हो चुका है। मैं यहाँ पे पकौड़ा जो है वो डालना शुरू कर देती हूँ। आप इसे हाथों की सहायता से या चम्मच से भी डाल सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलें। ये देखिए जो सारे पकोड़े हैं मैं इसमें डाल दे रही हूँ। इसे आप चटनी के साथ में या केचप के साथ में खा सकते हैं। एक बार ट्राई करके देखिए, ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। ये देखिए अच्छे से लाल हो जाएगा तो हम इसे पलट के दूसरी तरफ भी लाल कर लेंगे और फिर हमें इसे निकाल लेना है। अब मैं इसे पलट ले रही हूँ। इसे मीडियम आंच पे ही पकाना है, हमें ज़्यादा तेज़ आंच नहीं रखनी है, नहीं तो जो पकोड़ा है वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, पकौड़े को मैंने पलट लिया है। दूसरी तरफ से भी अच्छे से हमें इसे पका लेना है। और ये हो चुका है, मैं इसे निकाल लेती हूँ और साथ ही जो बाकी बचे हुए पकोड़े हैं वो भी मैं इसमें डाल देती हूँ। ये देखिए मैंने दूसरे पकोड़े का जो था वो भी डाल दिया है और इसे भी अच्छे से हमें पका लेना है।
ये रेसिपी पाँच मिनट में तैयार हो जाती है। ज़्यादा समय भी नहीं लगता इसे बनाने में और खाने में उतना ही टेस्टी लगता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। दूसरी तरफ़ भी थोड़ा सा लाल होने देते हैं। ये देखिए, ये अच्छे से लाल हो चुका है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे पकौड़ों को निकाल लिया है और काफ़ी अच्छा फिश एग पकोड़ा तैयार है। तो आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। Thank you.